Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys, Google Analytics 4 के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग कुछ एनालिसिस करने वाले हैं। गाइस, Google Analytics केवल एक ऐसा ही टूल नहीं है जहां पर केवल आप डेटा देखते हो। गाइस, आप बहुत सारी डेटा की एनालिसिस भी करते हो। आपके दिमाग में कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आप उन क्वेश्चंस के आंसर भी फाइंड करने की कोशिश करते हो। तो गाइस, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग एक थोड़ी सी एनालिसिस करेंगे, बहुत ही बेसिक से एनालिसिस करेंगे यूजिंग फ्री फॉर्म। और इस चीज़ के लिए हमारे दिमाग में कुछ क्वेश्चन होना चाहिए कि आखिर एनालिसिस के थ्रू हम क्या फाइंड करना चाहते हैं। क्योंकि जब भी हम बात कहते हैं कि हम एनालिसिस करने जा रहे हैं, इसका मतलब सिंपल सा यही होता है कि कुछ चीज़ें हमारे दिमाग में, कुछ क्वेश्चंस हैं हमारे दिमाग में जिनका हम आंसर जो है वो Google Analytics टूल की हेल्प से निकालना चाहते हैं। यहाँ पर हम लोग जो एक्सप्लोर का ऑप्शन है, जिसके अंदर हमें फ्री फॉर्म क्रिएट करने का ऑप्शन मिलता है, उसी को हम लोग यूज करेंगे। और अपने एक बहुत ही बेसिक सा एग्जाम्पल ले रखा है यहाँ पर। जैसे आप देख सकते हो आ, मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर I want to know the conversion happening city wise on mobile as well as on desktop. यानी कि यहाँ पर मैं सेगमेंट्स का कंपेरिजन कर रहा हूँ। मैं ये स्टडी करना चाहता हूँ कि जो मेरे कन्वर्जन्स हो रहे हैं वो कितने हो रहे हैं, सिटी वाइज मेरे कन्वर्जन्स कितने हो रहे हैं, और मुझे ये भी जानना है कि वो जो कन्वर्जन्स हो रहे हैं वो मोबाइल से कितने कन्वर्जन्स हो रहे हैं और डेस्कटॉप से कितने कन्वर्जन्स हैं। मतलब ये है कि साथ ही साथ मैं एक कंपैरिजन भी करना चाहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं इस चीज को किस तरीके से हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं। बहुत ही क्विक वीडियो है, बट आपको एनालिसिस की अप्रोच सीखने में हेल्प करेगा। तो गाइस, यहां से हम लोग सीधे चलेंगे एक्सप्लोर वाले ऑप्शन के ऊपर। एक्सप्लोर से मैं आ जाता हूं ब्लैंक के ऊपर। मैंने सेलेक्ट कर रखा है यहां पर डेमो अकाउंट, क्योंकि डेमो अकाउंट में बहुत सारी डेटा होती है और हम लोग यहां पर कुछ एक्सपेरिमेंट्स जो हैं वो कर सकते हैं। सबसे पहले मैं वापस आता हूं अपने क्वेश्चन के ऊपर। I want to know the conversions, ठीक है, हमें कन्वर्जन्स ढूंढने। तो अभी आपको समझ में आ गया होगा कि conversion is basically a metric. मैं ये लिख लेता हूं यहां पर। और उसके बाद कन्वर्जन हमें किस हिसाब से ढूंढने, हमें सिटी वाइज कन्वर्जन ढूंढने। So city is basically dimensions. अब यहां पर आप देख रहे हो mobile as well as on desktop, दोनों पे ही हमें जो है ये चीजें स्टडी करनी है। तो गाइज ये जो चीज है ना, this is basically the segmentation. तो सबसे पहले मैं सेगमेंट्स ही क्रिएट कर लेता हूं यहां पर। तो गाइज हम लोग आ जाते हैं सेगमेंट पे। बाकी आपको यहां पर चीजें पता है, मैंने पुराने वाले वीडियो से बताया। और एक्सप्लोर का नाम हम लोग यहां पर लिख लेते हैं demo analysis, right, demo analysis. The technique is free form. और यहां पर अगर आप इसका कुछ नाम रखना चाहते हैं तो वो भी रख सकते हैं। मैं demo analysis, I will write the name demo analysis, right. And then हमें यहाँ पर शुरुआत करनी है सेगमेंट से, और डेट हम लोग यही रखते हैं एक बार के लिए, वन मंथ जो कस्टम डेट है उसी की स्टडी करना चाहते हैं अकॉर्डिंग टू your requirement. अगर आप डेट्स वगैरह चेंज करना चाहते हैं अपनी रियल डेटा में तो वो आप कर सकते हैं। आई गो विद जो डेट यहाँ पर दी हुई, because ये अभी हम लोगों के लिए इतना बड़ा मैटर नहीं है। Then we will come to segment and if will click on segment, तो हमें जो सेगमेंट क्रिएट करना है वो डिवाइसेस के बेसिस पे क्रिएट करना है। तो I will go to template, यहाँ पर हमें टेक्नोलॉजी मिल जाता है और टेक्नोलॉजी में आप देखो डिवाइस कैटेगरी, डिवाइस कैटेगरी यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एग्जैक्टली मैचेस, और इसको मैं कर देता हूँ यहाँ पर डेस्कटॉप, ठीक है, जो लोग डेस्कटॉप से आ रहे हैं आई अप्लाई, और यहाँ पर मैं डेस्कटॉप भी मेंशन कर दूंगा। राइट साइड में आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा केवल डेस्कटॉप से आए हैं वो कौन लोग हैं, कितने।
वो कितने लोग हैं। फाइन, उसके बाद मैं यहाँ सेव एंड अप्लाई कर दूंगा तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमें एक सेगमेंट दिख रहा है और साथ ही साथ वो सेगमेंट यहाँ पर भी कंपैरिजन में भी जो है वो अप्लाई हो गया, बट इसकी हमें नहीं जरूरत है, मैं इसको बिल्कुल ब्लैंक अभी के लिए रखूंगा। एक और सेगमेंट मुझे क्रिएट करना है, फिर मैं प्लस पे जाऊंगा, फिर मैं टेम्पलेट्स पे जाऊंगा, टेक्नोलॉजी में जाऊंगा। This time I want device category which exactly matches to mobile, ठीक है, जो लोग मोबाइल से आए हुए हैं, और मैं सिंपली अप्लाई कर दूंगा and here I will mention mobile, right. So this is how I will do, और उसके बाद मैं सेव एंड अप्लाई कर दूंगा। अब मेरे पास दो सेगमेंट्स हैं, राइट। अब मुझे यहाँ पर रिपोर्ट बनानी है, ठीक है, और उसके बाद सेगमेंट्स अप्लाई करने हैं रिपोर्ट में। तो what I will do is, dimension में मुझे पता है मैं किसके अकॉर्डिंग स्टडी करना चाह रहा हूँ, सिटी वाइज, तो आई will go ahead और सिटी मैं यहाँ पर अप्लाई कर दूंगा। सिटी वाइज मैं स्टडी करना चाह रहा हूं क्या चीजें, दैट वाज कन्वर्जन, राइट। तो मैं यहां पर कन्वर्जन सेलेक्ट कर लूंगा and then I will apply conversions. तो सिटी वाइज मैं कन्वर्जन स्टडी करना चाह रहा हूं, तो सिंपली जो यहां पर सेगमेंट है वो मैं यहां से फिर से हटा दूं क्योंकि मुझे ये वाला सेक्शन जो है ना पूरा ब्लैंक चाहिए। तो मैं सिटी वाइज कन्वर्जन स्टडी करना चाह रहा हूं, तो I will drop city into the rows and values में जो वैल्यू है यहाँ पर, जहां पर हम मैट्रिक डालते हैं वहां पर मैं कन्वर्जन डाल दूंगा। अब आप देख सकते हो यहाँ पर मुझे टोटल कन्वर्जन दिख रहा है कि बयासी हजार नौ सौ बयासी कन्वर्जन टोटल हुए हैं और इन इन सिटीज से जो है वो कन्वर्जन हुए हैं। So guys now if you want कि आपको इन सभी सिटीज के अराउंड स्टडी नहीं करनी है, आप केवल न्यूयॉर्क को स्टडी करना चाहते हैं, फाइन, let's say ये आपकी प्रायोरिटी हो सकता है ना। तो मैं क्या करूंगा, यहां से डायमेंशन, राइट, सिटी के ऊपर हमें फिल्टर एक्चुअली लगाना है, तो ये फिल्टर्स का आपको ऑप्शन दिख रहा है। What you will do is simply आपको सिटी को यहां ड्रैग करना है और यहाँ पर जो है आपका फिल्टर क्रिएट हो गया। अब मैं फिल्टर में सेलेक्ट कर लेता हूँ एग्जैक्टली मैचेस और मैं यहाँ पर न्यूयॉर्क सेलेक्ट करके मैं अप्लाई कर देता हूँ। नाउ यू कैन सी कि मेरे सामने केवल डेटा जो है वो न्यूयॉर्क की है, बट अभी भी मुझे मेरे पूरे क्वेश्चन का आंसर नहीं मिला। मैं ये चाहता था कि कितने कन्वर्जन्स हुए हैं according to city on different devices, right. तो उसके लिए जो मैंने अलग अलग सेगमेंट्स बनाए वो मैं यहाँ पुश कर दूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सेगमेंट का आपको कंपैरिजन का ऑप्शन दिख रहा है। मैं डेस्कटॉप पहले यहाँ पर डालूंगा तो देखोगे आप एक और आपको यहाँ पर कॉलम दिख जाएगा विद डेस्कटॉप रिपोर्ट्स, ठीक है, डेस्कटॉप बेस्ड रिपोर्ट्स आपको मिल जाएंगी। तो गाइस यहाँ पर डेस्कटॉप से देख सकते हो आप, डेस्कटॉप से जो हमें कन्वर्जन्स हुए हैं वो हुए हैं हमारे 1402 और ये जो टोटल कन्वर्जन है ये क्योंकि अभी यहाँ पर कोई दूसरा कॉलम नहीं है तो आप ये मत समझो कि ये टोटल कन्वर्जन्स हैं डेस्कटॉप प्लस मोबाइल के, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि टोटल कन्वर्जन्स हैं डेस्कटॉप के, ठीक है। जैसे ही मैं यहाँ पर मोबाइल एंटर करता हूं तो आप देख सकते हो डेस्कटॉप से हमारे 1402 हुए, मोबाइल से हमारे 517 हुए, तो टोटल हमारे इतने कन्वर्जन हुए which is basically 100% of the total, ठीक है, 100% ऑफ द टोटल कन्वर्जन हमारा ये है। और इसको अगर हम ब्रेक करें तो 73% ये है और 27% ये है। तो गाइस हमें यहाँ पर इस टाइप से हमें एनालिसिस दिख रही है। अगर आप फर्दर जो आ, हमने फिल्टर लगाया था उसको आप रिमूव करना चाहें तो आप फिल्टर को यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। जैसे मैंने फिल्टर को यहाँ पर रिमूव कर दिया है तो हमें फिर से अभी डेटा दिख जाएगी जहां पर हमारे पास पूरी की पूरी जो सिटीज़ हैं वो हमारे पास यहाँ पर मेंशन है। और भी सिटीज़ होंगी नीचे, क्योंकि मैंने शो रोज में केवल 10 रख रखा है। तो what I can do is मैं यहाँ पर अगर 25 कर देता हूँ तो ये जो रो है ये और ज़्यादा एक्सटेंड हो जाएगी, आप और ज़्यादा जो डेटा है उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। देख रहे हो आप यहाँ पर, तो ये छोटे छोटे हमें ऑप्शंस यहाँ पर मिलते हैं। एंड गाइज वहीं पर आप देख सकते हो यहाँ पर स्टार्ट रो 1 है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ से स्टार्ट करना चाहते हो और ये बाकी की चीज़ें आप नहीं देखना चाहते हो, यू कैन गो अहेड और 4 आप यहाँ पर जैसे ही एंटर करोगे, विच मीन्स दैट कि अब आप जो है फोर्थ रो से स्टार्ट करना चाह रहे हो, राइट। तो मैं एक बार के लिए यहाँ पर 4 जो है वो मेंशन कर देता हूँ, राइट। जैसे मैं 4 मेंशन करूंगा आप देखोगे फोर्थ जो रो है वहां से आपको डेटा दिखाई देगी और उससे पहले की जो डेटा है वो आपको यहां पर नहीं दिखाई देगी। आप देख सकते हो यहां पर। तो इस टाइप के छोटे-छोटे जो ऑप्शंस हैं वो भी हमें यहां पर मेंशन किए हुए। मैं वापस यहां पर आ जाता हूं। आप इस डेटा से इंटरेक्ट भी कर सकते हो। लेट्स से मैं नॉट सेट वाली डेटा नहीं देखना चाहता हूं तो मैं सिंपली यहां पर जाऊंगा, then I will click on exclude जो सिलेक्शन है मेरा, तो जो नॉट सेट वाली डेटा है वो हमारी एक्सक्लूड हो जाएगी। तो गाइज मैं आपको ये नहीं रिकमेंड करूंगा कि सिंपल जाओ बस डेटा देखते रहो, अपने दिमाग में खुद से क्वेश्चंस को फ्रेम करो, Google Analytics क्या क्या आंसर हमें दे सकता है, और उसके बाद जो है उन आंसर्स को इस टाइप से एक्सप्लोर वाले सेक्शन में जाके फाइंड करने की कोशिश करो। जरूरी नहीं अगर आप शुरुआत करो तो ऐसा नहीं आप बड़ी-बड़ी रिपोर्ट्स बनाने की स्टार्टिंग में ही सोचो, इस टाइप के छोटी-छोटी रिपोर्ट्स जो है उनको फाइंड करने की कोशिश करो। एंड I am 200% धीरे-धीरे आप बहुत सारी चीजें ऑटोमेटिकली सीख जाओगे। मैंने भी स्टार्टिंग में बहुत सारी प्रैक्टिस जो इसी तरीके से की, मैं अपने दिमाग में क्वेश्चन सोचता था, उनके आंसर्स फाइंड करने के लिए जाता था। तब तो ये Google Analytics 4 नहीं था या जो है यूनिवर्सल एनालिटिक्स 3 भी नहीं था, उससे पुराना वाला जो एनालिटिक्स था उस पर भी हम लोगों ने काम किया। तो गाइस आई बिलीव वीडियो आपको समझ में आया होगा और कॉन्सेप्ट जो है ना कि क्यों जो है इस टाइप के वीडियोस मैं बना रहा हूं, क्यों आपको जरूरत है इस टाइप के वीडियोस को देखने की और उनसे सीखने की। ऐसा नहीं है कि ये केवल एक सिंपल सा ट्यूटोरियल है, बट ये एक माइंडसेट है जो आपको डेवलप करना है इसी टाइप से, और इसी टाइप से आपको क्वेश्चंस के आंसर्स फाइंड करने की कोशिश करना है। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक जरूर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.